राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani Sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक स्वागत है। भक्तों, आज की वीडियो में हम मौनी अमावस्या व्रत की कथा सुनेंगे। हमारे सनातन धर्म में अमावस्या तिथि का विशेष महत्व होता है। शास्त्रों के अनुसार जब सूर्य और चंद्रमा के बीच का अंतर शून्य हो जाता है तो अमावस्या तिथि का योग बनता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अमावस्या तिथि भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। पौराणिक कथाओं के अनुसार मौनी अमावस्या के दिन मनु ऋषि का जन्म हुआ था। इस दिन मौन व्रत कर विधिवत श्री हरि विष्णु का पूजन अर्चना करने से मुनि पद की प्राप्ति होती है। आइए मौनी अमावस्या व्रत की कथा श्रवण करें। प्राचीन काल में कांचीपुरी में देवस्वामी नाम का एक ब्राह्मण रहता था। उसकी पत्नी का नाम धनवती था। उसके सात पुत्र और एक पुत्री थी। पुत्री का नाम गुणवती था। ब्राह्मण ने सातों पुत्रों के विवाह करने के बाद बेटी के लिए वर की तलाश करने के लिए अपने बड़े पुत्र को भेजा। उसने एक ज्योतिषी को कन्या की कुंडली दिखाई तो ज्योतिषी ने बताया कि विवाह होते ही कन्या विधवा हो जाएगी। ज्योतिषी की बात को सुनकर ब्राह्मण दुखी हो गया और उसने उपाय पूछा। उपाय पूछने पर ब्राह्मण ने बताया कि सिंगल द्वीप पर एक सोमा नाम की धोबन रहती है। यदि कन्या की शादी से पहले घर आकर वह पूजन करे तो यह दोष दूर हो जाएगा। ब्राह्मण ने गुणवती को अपने सबसे छोटे पुत्र के साथ सिंगल द्वीप भेजा। दोनों सागर के किनारे पहुंचकर उसे पार करने की कोशिश करने लगे। जब समुद्र को पार करने का कोई रास्ता न मिला तो भूखे प्यासे वे दोनों एक बट वृक्ष के नीचे आराम करने लगे। पेड़ के घोंसले पर एक गिद्ध का परिवार रहता था। उस समय घोंसले में सिर्फ गिद्ध के बच्चे थे। वे सुबह से भाई बहनों के क्रियाकलापों को देख रहे थे। शाम को जब गिद्ध के बच्चों की मां भोजन लेकर घोंसले में आई तो उस भाई बहन की कहानी उसके बच्चे बताने लगे। उनकी बात को सुनकर गिद्ध की मां नीचे बैठे भाई बहन पर दया आ गई और वह बच्चों को आश्वासन दिया कि वह उनकी समस्या का समाधान करेगी। यह सुनकर गिद्ध के बच्चों ने भोजन ग्रहण किया। दया और ममता से वशीभूत गिद्ध माता उनके पास आई और बोली, मैं आपकी समस्याओं को जान गई हूँ। इस वन में जो भी फल फूल मिलेगा मैं आपके लिए लेकर आती हूँ तथा प्रातः काल में आपको सिंगल दीप धोबन के पास पहुँचा दूंगी। अगले दिन सुबह होते ही गिद्ध माता ने दोनों भाई बहनों को समुद्र पार करा सिंगल दीप सोमा के पास पहुंचा दिया। गुणवती प्रतिदिन सुबह सूर्य उदय से पहले सोमा का घर लीप दिया करती। एक दिन सोमा ने अपनी बहुओं से पूछा कि प्रतिदिन सुबह घर को कौन लीपता है। बहुओं ने तारी बटोरने के लिए कहा कि हमारे अलावा और ऐसा कौन करेगा। लेकिन सोमा को उनकी बातों पर यकीन नहीं हुआ और यह जानने के लिए वह पूरी रात जागती रही। तभी उसने सुबह गुणवती को घर साफ करते हुए देख लिया और उससे उसकी परेशानी का कारण पूछा। गुणवती अपनी सारी परेशानी सोमा को बताती है, जिसे सुनकर सोमा चिंतित हो गई और उसके घर जाकर पूजा पाठ करने के लिए तैयार हो गई। सोमा ने ब्राह्मण के घर जाकर पूजा, लेकिन इसके बावजूद गुणवती का विवाह होते ही उसके पति की मृत्यु हो गई। तब सोमा ने अपने सभी पुण्य गुणवती को दान में दे दिए, जिसके कारण उसका पति जीवित हो उठा। लेकिन पुण्यों की कमी से सोमा के पति और बेटे की मृत्यु हो गई। सोमा ने सिंगल द्वीप लौटते हुए रास्ते में पीपल वृक्ष की छाया में विष्णु भगवान का पूजन कर एक से आठ बार पीपल की परिक्रमा की। इसके पुण्य प्रताप से परिवार के सभी सदस्य जीवित हो उठे। इस प्रकार मौनी अमावस्या के दिन किसी पवित्र नदी में स्नान आदि कर विधिवत विष्णु भगवान की पूजा अर्चना करके व पीपल वृक्ष की परिक्रमा करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है तथा परिवार के सदस्यों पर भगवान का आशीर्वाद सदैव रहता है। तो भक्तों, ये थी मौनी अमावस्या की कहानी। अगर आपको हमारी प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।